हेलो फ्रेंड्स, मैं हेमलता स्वागत करती हूँ आपका myfoodmine में। आज हम बनाने जा रहे हैं एक ही dough और एक ही stuffing से तीन तरीके से आलू के पराठे, जिसमें एक ट्रेडिशनल जो नॉर्मली होता है वो है, एक है triangle paratha या डबल स्टफ या tripled stuffed paratha भी आप इसे कह सकते हैं, और एक लच्छा पराठा। ये तीनों पराठे हम एक ही dough और एक ही उससे बनाएंगे और तीनों का टेस्ट बहुत अलग आता है, एक से बढ़कर एक होते हैं ये पराठे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए बनाते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लगाना है इसका dough. Dough लगाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो कप आटा। मैं चार जन, चार लोगों के हिसाब से बना रही हूँ, तो मैंने दो कप आटा लिया है और उसमें डालना है नमक। नमक, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कसूरी मेथी। कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, इसलिए आप कसूरी मेथी या तो आटे में डालें या stuffing में डालें, ज़रूर डालें क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच घी। घी से एकदम जो हमारा जो dough है वो एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार होगा और पराठे थोड़े से खस्ता बनकर तैयार होंगे, इसलिए इसमें आपको दो चम्मच घी डालना है। और घी डालने के बाद इसको कर देना है हमें थोड़ा मिक्स। मिक्स करने के बाद इसमें पानी डालकर हमें इसका एक सॉफ्ट dough बनाकर तैयार करना है। नॉर्मल जैसा रोटी के लिए हम dough बनाते हैं, हमें उसी तरह का इसका dough बनाकर तैयार करना है। ये देखिए dough हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अभी हम इसमें थोड़ा सा एक चम्मच घी डालकर इसको अच्छी तरह से मसल कर रखेंगे, क्योंकि गर्मियों का टाइम है थोड़ा और आलू के पराठे गर्मी हो सर्दी हो हर टाइम पर ही अच्छे लगते हैं, तो इसलिए आ, मैंने इस पर घी लगाकर रखा है ताकि ये ऊपर से सूखे नहीं। और इसको हमें करीब पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देना है ताकि हमारा आटा और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए मैंने इस पर फैला दिया है, घी अच्छे से लगा दिया है और अब इसे हम ढक कर रख देते हैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए। इतने हमारा आटा सॉफ्ट होता है, हम यहाँ पर stuffing बना लेते हैं। Stuffing बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं आलू। आलूओं को उबाल लिया है और फिर इन्हें अच्छे से हमें मैश कर देना है। मैंने यहाँ पर बताया आपको कि मैं चार लोगों के हिसाब से बना रही हूँ, तो मैंने उसी हिसाब से आलू लिए हैं और उसमें उसी हिसाब से मैं इसमें डाल रही हूँ मसाले। सबसे पहले मिर्च डाला है मैंने। मिर्च आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद आधे चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है, नमक डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग, और उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच के करीब ही गरम मसाला। अगर आपने कसूरी मेथी आटे में नहीं डाली है तो आप यहाँ पे डाल लीजिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इससे। ये देखिए, और हम इसमें और बाकी मसाले नहीं डाल रहे हैं, सिंपल। फिर इसके बाद डालते हैं एक प्याज। प्याज ये देखिए, आप मैंने बारीक चॉप करके ली है। आप इसमें हरी मिर्च डाल सकते हैं, मैं इसमें हरी मिर्च नहीं डाल रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ हरा धनिया, क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ इसलिए मैंने इसमें हरी मिर्च नहीं डाली है, आप चाहें तो डाल सकते हैं। और हरा धनिया डालने के बाद इसको कर देना है हमें मिक्स, अच्छी तरह से stuffing को मिक्स कर देना है। मसाले हमारे अच्छी तरह से मिल जाएं सब में, इसलिए हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। ये देखिए हमारी stuffing हो चुकी है एकदम बनके तैयार। अगर कोई छोटा मोटा आलू भी आ रहा है ना तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये पराठों में सब चलता है। और थोड़े मोटे जो आलू आते हैं वो जब फैल जाते हैं ना पराठे में तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। ये देखिए हमारी stuffing तैयार हो गई, हमारा आटा भी यहाँ पर तैयार हो चुका है। और अब हमें इसे थोड़ा सा तोड़ना है और इसकी एक बॉल बनाकर तैयार कर लेनी है। ये देखिए इस तरह से इसको पे हाथ पे इसको रोल करते हुए हमें एक बॉल बनाकर तैयार कर लेनी है। उसके बाद हमें चकले पर चकला बेलन लेना है, या जहाँ पर भी आप रोटी बेलते हो वो लीजिए। और फिर उसके बाद इसमें हमें थोड़े हाथ से दबाते हुए बिल्कुल किनारों पे से इसको हमें प्रेस करना है, ताकि सेंटर में से हमें नहीं करना है और हमें किनारों पे से एक कटोरी की शेप में इसे बनाकर तैयार कर लेना है। और उसके बाद हमें इसमें भरनी है stuffing. Stuffing जो हमने पहले से ही बनाकर तैयार करी है, और फिर उसको ना सेट कर देना है बीच में ताकि ये बाहर ना निकले। और इस तरीके से हमें इसको बंद कर देना है। ये देखिए इस तरह से मैं इसे बंद कर रही हूँ। और ये जो एक्स्ट्रा आटा है ये हम इसी पे चिपका देंगे। और फिर इसको हमें हाथ से ना थोड़ा फैलाना है ताकि जो हमारी जो stuffing है वो कोने-कोने तक पहुंच जाए, इसलिए इसको हाथ से हमें दबाना है। ये ट्रेडिशनल तरीका है, आप इसको ये हमेशा से इसी तरीके से आलू के परांठे बनते आए हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है ये पराठा। हर जगह पे आपको इसी तरह के पराठे देखने को मिलते हैं। और जब आलू थोड़ा सा दिखने लग जाए ना, समझिए हमारा पराठा मिल गया है। फिर बंद कर दीजिए। ये देखिए हल्के हल्के आलू दिख रहे हैं, मैंने इसको तवे पर डाल दिया है। तवा गरम कर लिया था, फिर तवे पर डाल दिया है। और जब ये एक साइड से सिक जाएगा ना, तब हम इसे टर्न करके दूसरी साइड से भी थोड़ा सिकने देंगे और उसके बाद इस पर हमें घी लगाना है। ये देखिए एक साइड से सिक चुका है, इसको टर्न कर लेते हैं और दूसरे साइड पर भी हम इसे सिकने देते हैं। जब ये दूसरे साइड से भी थोड़ा सिक जाए तब हम इस पे लगाएंगे घी। और इस तरह से चम्मच से या जिससे भी आप घी लगा रहे हैं ना, करछी से, उसको एकदम से इस पर गोल गोल घुमाइए ताकि ना ये अच्छी तरह से कोने कोने तक से सिक जाए और घी भी इस पर बहुत अच्छी तरह से लग जाए। ये देखिए इस तरह से ना सेकते हुए मैंने इसको क्रिस्पी कर लिया है। ये देखिए पराठा हमारा बनकर हो चुका है एकदम तैयार। इस तरह से गोल घुमाने से एक एक कोने तक पराठा सिकता है, कहीं से भी कच्चा नहीं रहता है और बहुत ही क्रिस्पी पराठा बनकर तैयार होता है। ये देखिए दोनों साइड से हमारा पराठा बहुत अच्छी तरह से सिक चुका है। इसे यहाँ से हटा लेते हैं। पहले मैं इसे तोड़कर दिखाऊंगी आपको, उसके बाद हम फिर दूसरा तरीका इसका पराठे का बनाएंगे।
देखिए मैंने हटा लिया है और अब मैं ना आपको इसे काट कर दिखाती हूँ इस तरीके से कि stuffing जो है वो कोने-कोने में जाती है इस पराठे की। इस पराठे में हम ज़्यादा stuffing नहीं भर सकते, फिर ये फूटने लग जाता है, टूटने लग जाता है। इसलिए जिन्हें ज़्यादा stuffing वाला पराठा पसंद हो ना, उनके लिए ये वाला तरीका है जो मैं अब बताने जा रही हूँ आपको। ये देखिए सेम हमने लोई बनाई है, बॉल बनाई है और फिर उसे हमने इस तरह से रोल कर लेना है, एक रोटी की तरह हमें इसे बेल लेना है। सिंपल। जिस तरह से फिर हम ट्रायंगल शेप पराठा बनाते हैं ना, उस पर हम घी लगाते हैं। घी के बजाय हम इस पर लगाएंगे आलू की stuffing. आधे में हमने stuffing को फैला लिया है अच्छे से। फिर इसको हम यहाँ से इस तरह से हाथों से प्रेस करते हुए, ये देखिए इस तरीके से ना कोने-कोने तक हमें इसे अच्छी तरह से बंद कर देना है। ये देखिए इस तरह से ना stuffing भी कोने-कोने तक फैली रहती है। stuffing ज़्यादा भी इसमें आती है। जिन्हें ज़्यादा stuffing वाले पराठे पसंद हो ना, उनके लिए तो बेस्ट है ये। इजी है बनाना, बहुत इजी है बनाना और फटाफट बन जाता है और stuffing भी बहुत ज़्यादा आती है। देखिए हमने आधे पर लगाया है, अब इस साइड भी हमें आधे पर stuffing को लगा लेना है। अब आप इसमें देखिए कि ये ना तीन लेयर्स में stuffing जो है वो तीन लेयर्स में आ चुकी है। नीचे लग चुकी है, ये सेंटर में लग चुकी है और जब हम इसे फोल्ड करेंगे तो इसके ऊपर भी लग चुकी है, यानी कि stuffing जो है वो तीन पार्ट्स में लगी है। ये देखिए इस तरीके से हम इसे ना यहाँ से उठाएंगे, बंद कर देंगे। देखिए आगे ऊपर भी stuffing. तो ये थ्री ट्रिपल लेयर्ड पराठा है आलू का, या ट्रिपल स्टफ्ड पराठा है आलू का। और अब हम इस पे सूखा आटा लगा के इसको थोड़ा सा बेल लेते हैं, क्योंकि रोटी हमारी पहले से ही बिली हुई थी ज़्यादा अच्छे से, इसलिए अब हमें इसे ज़्यादा नहीं बेलना है। ज़्यादा बेलेंगे तो फट जाएगा, ये थोड़ा मोटा ही बनेगा क्योंकि इसमें stuffing इतनी ज़्यादा भरी गई है, इसलिए थोड़ा मोटा ही पराठा बनकर तैयार होगा। ये देखिए मैंने इसको रोल कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से ना हल्के हाथ से, बहुत हल्के हाथ से, टाइट हाथ से नहीं करना है। इसके ना कोने कोने पर stuffing होती है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ना लास्ट तक भी आपको stuffing इसमें मिलेगी। और हमने तवा हमारा पहले से ही गर्म था क्योंकि हमने पहला पराठा भी बनाया था, और इस पर हमने डाल दिया है ये पराठा। और इसको हमें जब एक साइड से सिक जाए, इसको सेम वैसे ही अब तवे पर हमें बिल्कुल सेम सेकना है। अच्छी तरह से इस पर घी लगाना है, तो सारे साइडों से अच्छे से तरह से प्रेस करना है। और ये हमारा क्रिस्पी tripled stuffed paratha या double stuffed paratha भी आप इसे कह सकते हैं, ट्रायंगल शेप पराठा भी इसे कह सकते हैं, बनकर तैयार है। जिन्हें ज़्यादा स्टफ्ड वाला पराठा पसंद हो ना, उनके लिए तो बेस्ट है ये, और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है ये। आ, मतलब traditional तरीका तो है ही आलू के पराठे का, उससे ज़्यादा ही अच्छा ये लगता है। आप इसे बना के ट्राई ज़रूर कीजिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि आपको ये पराठा कैसा लगा। ये देखिए हमारा पराठा जो है वो एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार हो चुका है। मैं आपको इसे भी ना यहाँ से हटा लेते हैं और पहले इसे दिखाती हूँ आपको तोड़कर, उसके बाद हम बनाएंगे हमारा थर्ड पराठा जो है लच्छा पराठा।
ये देखिए मैंने इसे हटा लिया है। ये ये देखिए हमारा जो पराठा है वो हो चुका है एकदम तैयार, बहुत ही क्रिस्पी। इसके हर कोने कोने में इस फीलिंग होती है। ये देखिए इस तरीके से इस साइड है, इसको टर्न करके मैं आपको दिखाती हूँ तो दूसरे साइड पर भी इसी तरह से stuffing होगी। बहुत ही यमी लगता है ये पराठा, बहुत टेस्टी लगता है। ये देखिए इस साइड भी इसमें पूरी stuffing है। हमारा ये पराठा बनकर हो चुका है तैयार। इसको हाथों से जब आप इस तरह से करेंगे ना तो आपको पता लगेगा कि ये कितना खस्ता है, कितना क्रिस्पी है। आप इसे दही अचार के साथ खाइए। चलिए अब तीसरा तरीका देखते हैं। जो थर्ड तरीका है उसमें भी हमें सिंपल इसी तरह से लोई बनानी है और इसी तरह से हमें इसे बेलना है। ऑलमोस्ट ना प्रोसेस सेम होता है, तवे पर सेकने का प्रोसेस सेम होता है, बस थोड़ी सी थोड़ा सा डिफरेंस होता है हमें इसे बनाने में। ये देखिए मैंने रोटी की तरह से बेला और उसके बाद हमें stuffing को इस पर फैला देना है। stuffing को जब हम फैलाएंगे ना वो हमें मोटी stuffing नहीं फैलानी है, थोड़ी पतली ही इसे फैलाना है, क्योंकि जब ये अगर हम इसे ज़्यादा मोटी लेयर रखेंगे stuffing की तो वो रोल होने में फिर फूटेगा। इसलिए आप इस पर थोड़ी कम ही stuffing लगाइए, नॉर्मल पराठे से ज़्यादा ही stuffing इस पर भी लगती है। और फिर इस तरह से ना इसको काट दीजिए बीच में से, सेंटर में से, और उसके बाद रेडियस में काटना है आपको। और फिर उसके बाद इसको इस तरह से हमें रोल कर लेना है हाथों से। इस तरह से ना हम इसको हल्के हाथ से इस तरह से रोल करते जाएंगे ये, और एक कोन की शेप देनी है हमें इसे, जैसे कोन होती है ना बिल्कुल उसी तरह से हमें इसकी शेप दे देनी है। आलू के पराठे तो गर्मी हो सर्दी हो कभी भी हर मौसम में हर किसी के फेवरेट होते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और आप इस तरह से अलग-अलग उसमें बनाएंगे ना तो पराठों का तो टेस्ट बढ़ेगा ही बढ़ेगा। घर में आप पूछेंगे बताओ किसको कैसा पराठा खाना है, ट्रायंगल खाना है, सर्कल खाना है या स्टफ्ड double stuffed paratha खाना है, और सबकी अलग-अलग फरमाइश होगी। ज़्यादा मेहनत भी नहीं और फटाफट बनकर तैयार हो जाता है और सब खुश भी। ये देखिए इस तरह से ना कोन बनाई हमने, फिर उसके बाद हमने इसको हाथों से प्रेस कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से। अब हमें ना इसे हाथों से थोड़ा सा दबाकर इसको थोड़ा फैलाना है, क्योंकि हम इस पर अगर डायरेक्ट बेलन लगाएंगे तो फिर वो टूटने का ज़्यादा डर रहता है, बिल्कुल फट जाएगा। लेकिन ये लेयर्ड पराठा है, मतलब ये लच्छा पराठा है, तो इसलिए इसकी stuffing थोड़ी बहुत तो बाहर आएगी ही। ऐसा नहीं हो सकता कि stuffing बिल्कुल बाहर ना आए, क्योंकि जब हमने इसमें stuffing इतनी ज़्यादा भरी है, इतनी stuffing आई है तो, और वैसे भी जब हमने इसको रोल करा है तो इसलिए थोड़ा सा stuffing इसके बाहर आएगी। तो आप घबराइएगा मत कि ये फूट रहा है या टूट रहा है, नहीं।
अब इसे हमने हाथ से प्रेस कर लिया है और फिर उसके बाद हल्के हाथ से हमें इसे रोल कर लेना है और ये इसे हमें थोड़ा मोटा ही रखना है, बिल्कुल बारीक हमें इसे रोल नहीं करना है। ये देखिए आलू बाहर दिख रहे हैं क्योंकि लच्छा पराठा है तो वो तो दिखेंगे ही, इसलिए हमारा ये पराठा एकदम बिल गया है। और अब इसे तवे पर डालकर हमें सेक लेना है। जैसे हमने पहले पराठे सेके हैं बिल्कुल सेम उसी तरीके से हमें इसे सेक कर तैयार कर लेना है। जब ये एक साइड से सिक जाएगा हम इसे टर्न करेंगे और दूसरे साइड से भी थोड़ा सेकेंगे और फिर उसके बाद इस पर हमें घी लगाकर इसे सेक लेना है। मेरे घर में ये वाला लच्छा पराठा ज़्यादा पसंद करा जाता है। मेरे बेटे को तो ये बहुत ही अच्छा लगता है, बोलता है बहुत क्रिस्पी बनकर बनता है, ये बहुत क्रिस्पी लगता है, खाने में भी अच्छा लगता है। और इसमें घी भी ज़्यादा लगता है क्योंकि ये लच्छा पराठा है तो घी ना इसमें पूरा अंदर तक फैल कर आता है, इसलिए ज़्यादा पसंद आता है ये पराठा। ये देखिए हमारा जो पराठा है वो दोनों साइड से अच्छी तरह से सिक चुका है और ये पराठा बनकर हो चुका है तैयार। मैं आपको इसे भी दिखाती हूँ तोड़कर। इसे यहाँ से हटा लेते हैं। ये देखिए हमारा लच्छा पराठा भी बनकर तैयार हो चुका है। बहुत ही क्रिस्पी पराठा बनकर तैयार होता है, इसमें घी ज़्यादा लगता है, बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आता है। ये देखिए हमारा जो पराठा है वो बनकर हो चुका है एकदम तैयार। आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये पराठा कैसे लगे। तीनों पराठे ट्राई कीजिए और फिर मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको पराठे कैसे लगे। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा myfoodmines को। चल चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बाय।